हेलो फ्रेंट्स आज की इस वीडियो के अंदर हम चर्चा कर रहें निफ्टी के बारे में क्या बजार ठक गया है या हम यह कहें कि आज आज option traders के अंदर जो option sellers हैं उन्होंने जम कर जो है चांदी काटी है और जो option buyers हैं उनको जबस्त नुकसान हुआ है और उसका main reason यह है कि जिस तरीके से market के अंदर आज एक डायरे के अंदर जो है बजार को चलाया गया उसकी वज़े से जो है option जो buyers हैं उनको काफी जबस्त जो ह करनाया होगा अब इस चर्चा को अगर हम देखें तो हमें क्यों ऐसा लगता है कि अगर आज आप बैंक निफ्टी का पैटरन देखे स्वेशली निफ्टी के मुकाबले में तो एक डायरे के अंदर एक बार नीचे की तरफ लेके गए एक बार उपर की तरफ लेके गए और मार्केड में चल रहे थे यानि कि बजट से पहले ही जो है और आज भी और गटते ही रहे और इसके लावब जो ऑप्शन सेलर से उन्होंने अगर एक बज़े तक इंतजार किया हुआ तो काफी अच्छे पैसे जो है उन्होंने बनाया होगा और इवन जो शाम को भी जो उन्होंने सोधे कवर किया हुँगे उन्होंने भी काफी अच्छे पैसे बनाये होगा तो ऑप्शन सेलर के पास वैसे भी एक विनिंग जो है एडवांटेज होता है क्योंकि उसको जो प्रीमियम कमाने के लिए जो है काफी दूर से जो है वो चाल खेलता है और जितना की value है उतना तो उस रुक्षित रहता ही रहता है तो इस वजे से आज जो है option seller ने काफी अच्छा पैसे बनाए अलगी option seller उस दिन परिशानी में फस जाते हैं जिस दिन बड़ा move जो है market दिखाती है तो normal days के अंदर जो है आप जानते हैं कि options के जो sellers हैं वो काफी अच्छा पैसा बनाते हैं और श्पेशली लास्ट डे जो weekly expired होती है तो काफी अच्छा जो है मूव जो है अगर आ जाए तो option seller जो है फस जाते हैं नोर्मली option seller जो है ज्यादा पैसा बनाते हैं तो यह option seller और option buyer के बारे में आज जो है मैंने एक छोटी सी चर्चा आपके साथ की जो market के pattern को भी जो है बता रही है कि किस तरीके से जो है market ने आज किया तो market एक दायरे के बीच में रही हालेकिन निफ्टी जो है positive note के साथ बंद हुआ और दिन भर जो है नीचे ही जो है काम कर रहा था निफ्टी अगर आज के closing price को भी अगर हम देखें तो दिन में जो है अगर हम बात करें तो निफ्टी जो है weakness की तरफ ही था और 15,100 के उपर हलेकि अपने आपको बनाए रखा और 15,65 के low भी लगे लेकिन फिर भी जो है निफ्टी के अंदर इ यही चर्चा करना चाहूंगा कि budget से पहले जब एक अच्छी rally आई थी तो बैंक निफ्टी स्टोक्स काफी स्टोंग थे और निफ्टी कमजोर था और बैंक निफ्टी ने ही जो है लीड किया था उसकी वैसे निफ्टी में भी ज्यादा तेजी थी अब थोड़ा सा उल्ट बैंक की निफ्टी कमजोर है और निफ्टी मजबूत है तो क्या एक Rs situation बनेगी क्या है बैंक निफ्टी के स्टोक सिनिफ्टी को नीचे को देखने के लिए नहीं मिली और इसके लाँवा अभी जो है कल का जो is वह काफी इंपोर्टेंट होगा क्योंकि जिस तरीके से बजार ने उपरी लेवल से प्रोफिट बुकिंग दी थी और उसके बाद आज काफी लोगों को उम्मीद थी कि शायद नीचे की तरफ बजार जो है क्लोज बैक आया काफी जबस्त तो उसके बाद ऐसा लग रहा है कि कल जो है या तो एक कंसोलिडेशन वाला दिन होगा या कुछ जो है उपरी लेवल से प्रोफिट बुकिंग हो के मार्केट नीचे की तरफ आ सकती है ड्यू तो बैंक निफ्टी स्टोक से आज रिलाइंस ने काफी हद तक जो है मार्केट को समाल के रखा और मैं आज जो है इसी का भी जो है रजल आचुक है उस तो उसकी चर्चा भी जो है लास्ट के से में करूंगा तो यहां पर आज रिलाइंस के अंदर जो है करीबन 4 परसंड की तेजी तेजी ती और वह हैवी वेट था जिसकी वजह से आपको काफी अच्छे जो है जो है निफ्टी के अंद शाम से ही जो है माइनस में ट्रेड कर रहा था तो ऐसा लग रहा था कि आज शायद एक वीकनेस भरा दिन होगा और उसी की वजह से जो है आज ओप्शन के बायर जो है जादा फस्ते हुए शायद हमें नजर आए और स्पेशली पुट ओप्शन के जो बायर है तो यहां पर मार्केटर ने हलेकि एक रिजिस्टेंस के आसपासी जो है क्लोजिंग दी है जहां पर अभी बजार आज क्लोज हुए है लेकिन इस क्लोजिंग से ऐसा लग रहा है कि यहां पर भी एक रिजिस्टेंस मिलना चाहिए और या कंसोलिडेट करना चाहिए और अभी इस दाइरे के अंदर ही जो है 15,000 और जहां पर भी क्लोज हुआ है इसके दायरे के बीच में ही जो है काम होता हुआ जो है नजर आना चाहिए तो यह करीपन 15,000 से लेके 15,000 और 250 के बीच की जो रेंज है उसमें काम होता हुआ शायद आपको नजर आये कल भी आज देखिए का 58 points का जो contribution है और नैसले काफी दिनों के बाद जो है FMCG के शेस के इंदर अच्छी जो है रुजहान देखनी के लिए मिला और नैसले उसमें लीड करता हुआ नजर आये तो 4.62 की जो तेजी थी एच्टेशी बैंक जो है दो दिन की गिरावट के बाद आज जो है गिरता हुआ ही नजर और 8.45 की जो है नेगेटिव कंट्रिबूशन था टाइटन की तरफ से 6.96 और ग्रोथ जो है और मार्जन के उपर प्रेशर था रिजल्ट के अंदर तो टाइटन को आज को उसका हर जाना भुगतना पड़ा लारसन का जो शेर लेंटी निकी 5.76 का कंट्रिबूटर था मैं आपको कहा रहा हूं कि बजार था करा दें कि बजार सुबह खुलते हैं और खुलने के बाद एडवांस इस हाइस लेवल पर जाते हैं और शाम होते होते एडवांस इस नीच आ जाते हैं और घटने वाले जो हैं सुबह सबसे कम होते हैं और शाम को बढ़ते बढ़ते जाता हुए यह इस तरीक पेटर्ण को जो है सेजिस्ट करता है की बजार के अंदर उपरी लेबल पर जो है रोज खोला जाता है, उम्While के साथ और धीरे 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 करके जो posición båूर जाता है, उस हके सब्सक्राइए हैं यह को हां मिल रहे हैं। आला कि 2.6 और 2.13 गेल के अंदर तो देखिए का यहां पे मुझे अभी Sun Farma से अभी भी उपर के prices आ गए है लेकिन यहां पे अच्छी सी उमीद जो है बन रही है और शायद ऐसा लग रहा है कि breakout जो है इस बार करेगा और market जब गिरती हुई भी नजर आएगी शायद तब भी Sun Farma में आपको एक दम जो है नजर आ सकता है और काफी एस का जो है Consolidation है पांच-छे साल का और पूरे रनप में भी नहीं चला था लेकिन अब Sun Farma से उमीदे जगने लगी हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि जिनके पास पुराना Sun Farma पड़ा हुआ है अब एक्जिट ना करें और मुझे परसनली भी ऐसा लगता है कि अगर Sun Farma नीचे आता है और 600 रुपे से नीचे मिले और अगर 500 कैस पास मिल जाए तो बहुत ही बढ़िया और यहां पर एक या दो साल का अगर टाइम होरीजन है तो Sun Farma एक अच्छी रिटर्स देने का दम रखता है अब जिस तरीके का प्राइस पैटर्न है वो भी जिस तरीके का फंडमेंटल से उसके अंदर जो चेंज हो रहे हैं उसके इसाब से भी और कंपनी के जो इसके अलावा जिस तरीके से मार्केट के अंदर इंडेक्स मैनेजमेंट होगी उन सब रीजन से Sun Farma जो है एक अच्छी बाइंग बन सकती है अगर 600 रुपे से नीचे अगर Sun Farma आता है तो मुझे ऐसा लगता है कि एक अच्छा ट्रेड बन सकता है महाँ पर इसके अलावा भी जो Sun Farma के अंदर हमें जो दूसरी उमीद है वो यह है कि अगर लोंग टरम के नजरिये से बेगर Sun Farma को देखा जाए तो Sun Farma काफी अच्छा जो है यहां पर लग रहा है यह मेरे जो राय है यह व्यक्तिकत राय है इंडिपेंडेंट राय है Sun Farma मेरे पोटफोलियो के अंदर हो सकता है और है भी तो Sun Farma जो है मेरे पस्नल पोटफोलियो में भी है तो राय हो सकता है कि आपको थोड़ी सी बाइस लगे लेकिन मैं आपके साथ इंडिपेंडेंडेंट ली जो है का मूव सन फार्मा के अंदर है वो शायद लोंग टर्म के अंदर भी एक अच्छी जो है रन अप की जो है तैयारी कर रहा है अब गिरावट वाले शिए साइसर मोटर टाइटन एंटी पीसी एल एंटी टाटा मोटर कोल इंडिया एच डिफसी लाइफ सिपला एच डिफसी ब अगर आप पूरे दिन भर देखेंगे तो दिन भर जो है उठा पटक जो है जलाते रहे और ऑप्शन ट्रेडर को फसाते रहे जैसे नीचे जा दी तो लोगों को लग रहा था कि आज तो मार्केट गिर जाएगी और पुट के जो बायर सा वा जाते थे और जैसी मार्केट को बिल्कुल बीच में जो है बजार को बंद कर दिया गया तो आप देखेंगा 35573 और हाई देखेंगा 36009 तो जैसे 36,000 के पास जा रहा था तो तो ऐसा लग रहा था आज बड़ी तेजी होने वाली है और यह देखेंगा लग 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 मिडल कोईट के उपर जो बजार ब बैंक निफ्टी की लेकिन रुजहान देखिए का अब धलान वाला आ गया नीचे वाला तो अगर निफ्टी में कोई भी गिरावट होगी तो मुझे अब ऐसा लगता है कि उसका जो कल्परीट होगा वो बैंक निफ्टी होगा तो बैंक निफ्टी जो है थोड़ा सा वीक ह भी जो है आपको भड़ता हुआ नजर आए और 35,000 के बाद भी अगर मुझे ऐसा लग रहा है कि 35,000 पर एक अच्छे स्पोर्ट जो है बनेगी इसके अंदर फिर उसका 35,000 का साइकलोजिकल लेवल और उसके नीचे जो है 34,400 तक भी जो है इस महिने के एंड तक की एक्सपा बंदन 1.41, HDFC वैंक 31.31, SVI 11.33, 6.98 यहां से भी सेम संगेत मिल रहे है कि बजार थक गया है और स्पेशली बैंक इस्टोक थक गया है थोड़े से चलते हैं थोड़े से गिर जाते हैं बीच में आप जबकि पिछले हफ्ते दब में देख रहे थे कि एक ही शेर गेंदर 100-100- इवन 400-400 पॉइंट की भी जो है कंट्रिबुशन जो है देखने के लिए मिला वो भी पोजेटिव साइड में तो अब थकते हुए जो है यहां पर नजर आ रहे हैं अब अब डेटा भी जो है इसी तरीके के संकेत दे रहे हैं कि आफनो की जो बाइंग देखिए गा तीन फ पर लाओ फिर बजार को बेचेंगे तो बेचने के लिए अबी आ जाएंगे तो आज आज ने जो है कम बाइंग की और उसके लावा देखिए का बहुत रहा है इसा होता है कि दो करोड़ की जो बाइंग है इंडेक्स फ्यूचर ने हुई हो आप बहुत ही कम देखेंगे ऐ पर अनुचर सों देखें तो बैंक निफ्यूचर के शेलिंग है। यह जो सेलिंगे शायद बैंक सिक सोक से आ रही है तो मैं हाइं पर आपकेशना चाहूंगा ौन यह देखिएगा आपके सामने पैट्रो नेट LNG के जो रजल्ट्स है वो आज पेश किये गए तो Q3 का जो नेट प्रोफित है वो 8.82 बिलियन यानि कि 882 करोड रुपया जो कि 6.8 था पिछले साल तो estimate था 7.5 और उसके सामने अच्छा है तो result काफी अच्छे है तो हो सकता है पैटो नेट कल आपको positive news देता रहे price pattern के angle से बात करें अब बात करते है ITC के दोनों results की standalone की भी और consolidate की तो stand alone जो profits है वो 36.63 बिलियन है जब कि पिछले साल 41.42 थे तो यहां पर एक d-growth देखने के लिए मिली है लेकिन revenue जो है 125.8 जो कि पिछले बार 120 थे तो करीबन-करीबन 4 परसेंट का जो है move आपको देखने के लिए बिला है revenue तो revenue गुरू तो 4% की है stand alone balance sheet और इसके लावा company ने 5 रुपे का dividend भी दिया है तो dividend को enjoy करिएगा और इसके लावा अगर consolidated basis पर बात करें तो 35.27 क्रोड के जो है profits है यानि की 30.27 3527 क्रोड के और जो की पिछले बार थे 3976 क्रोड के तो 3527 क्रोड के profit है जो 356 क्रोड के profit है year on year तो मी जो है 3700 क्रोड के profits की थी तो उसके मकाबले में जो profit कम है तो मी यह कैसे है कि neutral result है ना कोई positive है ना कोई negative है एक चीज है 5 रुपे का dividend है 5-6 रुपे का dividend लीजिए enjoy करिए नीचे गिरता है 200 रुपे के आसपास आता है खरीदने की कोशिश करिए और long term के लिए भ है तो और पांच रुपे का dividend जो है काफ इच्छा dividend company पहले भी जो है 11 रुपे का शायद मिरको exactly याद नहीं दस यह 11 रुपे का dividend अलड़ी दे चुकि है final dividend तो इस चर्चा के अंदर आज की चर्चा में मैंने जिस शेस को cover किया उसमें तो शेस थे basically one is an ITC and second is a Sun Farma मैंने बोल की level पर बना रहता है तो Sun Farma में एक अच्छी तेजी देखने के लिए मिल सकती है जो long term के investors हैं वो भी अगर Sun Farma में थोड़ी correction होती है 10-12% तो एक अच्छा जो है buy मुझे लगता है कि long term के लिए भी बन सकता है यह जो भी मैं राय आपको दे रहूं इन राय को आप अगर follow क से बता रहा है कि किस तरीके से movement हो सकती है तो यह आपको वीडियो कैसे लगी जरू से जरूर आप मुझे comment box से बताईएगा वीडियो देखने लिए धन्यवाद thank you very much